इस टाइप का इंटिग्रेशन तो सबसे पहले यह फंक्शन दिया गया इसके एक आइडेंटिटी होती है सेक स्क्वाइर थीटा माइनस चैन स्क्वाइर थीटा इक्वेस टू बन इसके एक आइडिंग इसको स्वाइर बुका सकते हूं तो डी एक्स ओवर अंडर रूट अब एक्स की प्लेस पर क्या रखे हैं बीच माइनस है अगर यहां से स्क्वाइर थीटा की वैलू निकालेंगे तो बन प्लस टेन स्क्वाइर थीटा बनेगा लेकिन यहाँ है minus तो यहाँ पर 10 square theta की value निकालने पड़ेगी 10 square theta equals to क्या होता है, sec square theta minus 1 यहाँ पर करेंगे let x equals to अब x square है let x equal to sec theta यहाँ पर a है तो यहाँ पर a लगा देंगे square अपने यहाँ बन जाएगा यह हो जाएगा a square sec square theta minus a square हम उपर function dx है तो dx की value क्या हो जाएगी a sec theta का differentiation sec theta और 10 theta यह value खागे यहाँ रख देंगे अच्छा यह आया कैसे यह फंक्शन है x, c की डिफ्रेंशीशन का भी आगे dx over d theta यह यहाँ आगा a sec theta और 10 theta यह यह इदर इसको बैज भी आगे to dx equal to a sec theta 10 theta d theta अच्छा यह यहाँ रख देंगे value उठाकर a sec theta 10 theta d theta over under root अभी यहाँ से a square common ले लेंगे अंदर क्या बज़ेगा sec square theta minus 1 यह यह फॉर्मूला बनाना था है इसकी जगए लिख देंगे 10 square theta यह a square बाहर आजाएगा यह इससे theta 10 theta और d theta over यह बाहर आजाएगा तो खाली a sec square theta minus 1 10 square theta cable 10 theta बचेगा under root खतम हो जाएगा यह 20 theta a log of check theta plus 10 theta plus c अब से एक थीटा की वेलू कहां से find करनी पड़ेगी यहां से यह एक थीटा इक्वलस टो हो जाएगा एक्स अपॉन ए प्लस तीन थीटा की वेलू ट्राइंगल बना लेंग यहां पर थीटा के लिए अगर यह थीटा है इस एक थीटा क्या होता है आइपो टेनस अपन बेस एच अपन कि कॉस्थ तेटा होता बी एपन एच एच की जगाए एक से यहां पर एक्स है बेस है यहां पर ए यह वाली साइट कितने हो जाएगी पाइथागोरस से एस स्कॉर्य माइनस एज स्कॉर्य तो 10 ठीटा की value हो जाएगी perpendicular upon base under root x square minus a square upon a plus c इसको दिसकते है x plus under root x square minus a square upon a plus c विया लॉग की property लग जाएगी log m by n equals to log m minus log n this becomes log of x plus under root x square minus a square minus log a let's see a constant together a constant plus constant equals to another constant log of x plus under root x square minus a square plus c dash लिए आए formula इसको diet teach करते हैं अगर exam में सिर्फ कि इतना आएगा तो ऐसे करना पड़ेगा इसके base पर question कैसे बनेंगे इसे दी इसे दी एक्स अबर under root 4x square minus 3 ये वाला फॉर्म होगे दी एक्स upon under root x square minus a square ये वाली फॉर्म बनानी पड़ेगी ये डारिक्स नहीं लिखाया है dx over इसको लेक्स अगते है 2x का square minus इसको लेक्स अगते है under root 3 का square अब बन गई फॉर्म तो डारिक्ट फॉर्मुला है अप्लाई करते है log of x x का मतलब ये लीनियर फॉंक्शन जो है 2x plus under root ये ये ही जो given थी तो ये ही दोबार आएगी तो यहां पहुंच जाएंगे हम लोग 4x square minus 3 plus 3 ये जो फॉर्मुला बनाया है अभी dx over under root x square minus a square जियां डखना ये x का मतलब क्या है लीनियर फॉंक्शन लीनियर का मतलब राइखिक फॉंक्शन राइखिक का मतलब जिसकी एक गात हो यहां पर x भी हो सकता है 2x plus 3 भी हो सकता है a x plus b भी हो सकता है लेकिन द्यान देना है इस बार्ट में x के साथ यहां पर 2 है तो 1 upon 2 अवर आएगा यहां पर यहां पर यहां पर x के साथ जो कोफिसेंट है उसको बार में अलग करना पड़ता है यहां पर x कोफिसेंट बाना है तो इसमें कोई इसू नहीं होगा यहां पर x साथ कितना 2 है तो इसमें 2 लिखना पड़ेगा और x के साथ A है तो A लिखना पड़ेगा यहां x साथ 1 है तो इसमें कोई लिखना है यहां से एक और कोफिसेंट करते हैं इसको फेस पर dx ओबर under root 3x स्क्वाइर माइनस 5 वैसे करेंगे इसको इसको लिखने root 3 का root 3x का ओल स्क्वाइर minus root 5 का ओल स्क्वाइर अब फॉर्मुला एप्लाइड mod x का मतलब यह linear function जो गिवन है under root 3x plus under root वह ऐई चीज जो पहले थी original यह थी original यह इसको लिखेंगे फिर लिखना इसी को पढ़ेगा तो final answer यही लिख देते हैं direct 3x स्क्वाइर minus 5 plus c लगाएंगे के बी इंडेपने इंट्रीएशन है यह इसी का एक और आता है perfect square बनाने वाला है इसलिए का x square plus 4x plus 1 इसका करना इंट्रीएशन सबसे पहले इसको बनाएंगे perfect square perfect square कैसे बनाते हैं यह जो x है x के साथ में जो भी लिखा है उसका half करते हैं square पर देते अदला 4 होना चाहिए perfect square के लिए और 4 है नहीं समय एक है सिर्फ यहनि कि 3 जोड़ दें या 3 माइनस कर दें अब यहां से यहां तक x square plus 4x plus 4 minus 3 अब यह बन गया perfect square अब यह फॉर्मूला बन गया dx upon under root x square minus a square type का तो फॉर्मूला क्या होता इसका log of mod x plus under root x square minus a square plus c log of x के जगे यह लीनियर फंक्सन जाने कि x plus 2 plus under root यह क्या था original function इस पे कोई फार्द महीं बढ़ेगा original function क्या था इसको लिखेंगे इसको लिखेंगे इसको लिखेंगे x square plus 4 x plus 1 आएगा अप्लस c अभी तक दो इंपर्टेंट integration के formula हो चुकी है एक तो dx over under root x square plus a square तो a का भी dx upon under root x square minus a square ध्या लखना x पहले है minus वाला a square बाद होए इसमें कोई लिक्कत नहीं है इसमें plus है square से भी लिखा जा सकता है dx upon under root a square plus x square तो इसको a square minus x square नहीं लिख सकते है इन दोनों का तो formula एक ही है log of x plus under root वाई चीज जो है x square plus a square इसका formula का है log of x plus under root यहाँ minus है तो minus बाद लिखा जाएगा दोनों similarity अगर plus है तो यहाँ plus होगा minus तो यहाँ minus होगा लिखें बाद दोनों भी plus है यहाँ doubt नहीं होना सही है यह plus तो यहाँ भी plus plus c यह बस्ते लगाएंगे मिलते हैं next formula पर तक के लिए जाएंगे भी plus है टुछे लिए अगर लगदें बाद लाएंगे तो यहाँ पाली को यहाँ? पर दोने बाद भी यहाँ पर चुछें लाएंगे पर दोन तुछेंगे